Hello बच्चो वेल्कम बैक तू मैं चैनल तो आज की वीडियो में बिता हम करने वाले हैं cash flow statement Part 1 में आपको कुछ ये सम्झाई थी मैंने बताए था बच्चो cash flow statement in flow out flow फिर मैंने आपको बताया था cash flow तीन पार्ट में apart होता है operating activities domestic activities और Financing activities operating में inflow out Chuck o a 것으로 investing में इस ही financing में सबसे पहले क्या करें अगर कोश्चन में आपको दे रखा है प्रॉफिट लॉस अकाउंट सबसे पहले उसका नेट प्रॉफिट लेकर चला जाए ऑपरेटिंग में जो यहां पर मैंने लिखा है कैश फ्रॉफ्रम अभी बाते करते हैं फिर क्या बताया था मैंने आपको उसी रखा रखा है रिजर्व एंड सब्सक्राइब चलोगी यह सिंपल बात कर लेते हैं यह हमारा रिजर्व हाँ जी बच्चों तो रिजर्व आपका अगर दे रखा है रिजर्व किसका बाट होता है बेटा मैं ऐसे बनाऊंगा आगे ऑपरेटिंग तो अगर कोश्चन में र यह जाता है यह जाता है इनवेस्टिंग में बताया था बच्चों चलो बच्चों अगला NCA और NCI सर यह भी होती है इंवेस्टिंग एक्टिविटीज शेयर कैपिटल कहुंसी होती है बच्चों सर यह तो फाइनेंसिंग होती है बोरुइंग यह भी सर फाइनेंसिंग होती है सब बता दिया आपने देखे लो बीटा तो यह था आपका एक रीकैप जो मेरा पार्ट वन था वीडियो का आज हम सीखेंगे बेटे जो आपकी यह तीन एक्टिविटीज होती हैं इनको हम कैश्फ्लो स्टेट्मेंट बनाते हुए प्रिजेंट कैसे करते हैं स्टार्ट कर देखा बच्चों कैश्फ्लो फ्रॉम कैश्फ्लो फ्रॉम ऑप्रेटिंग एक्टिविटीज उपर आप लिखेंगे सेम तरीका कैश्फ्लो स्टेट्मेंट और जिस यह का दे रखा है आपको यहां पे लिखेंगे एड थर्टी फर्स्ट मार्ट फूटाउज़ेंट ट्व आपकी जो बुक है या जो आपके सॉलूशन साब देखेंगे उसमें सब कुछ खिचड़ी बना रखा हम यहां पर खिचड़ी नहीं बनाएंगे हम यहां पर दाल अलग करेंगे चावल अलग करेंगे कैसे सबसे पहले कोश्चे में निकालना है आपको नेट प्रॉफिट और टेक्स एंड एक्स्टा ओर्वनरी आइटम नेट नरी आइटम है और यह टेक्स है इससे पहले क्या प्रॉफिट था दो चीजिन पहले आप सुल लेजिए जब आप बात करेंगे बच्चो टेक्स की तो टेक्स में क्या होता है करन्ट यर का करते हैं फ्रोवीजन ठीक ह और जो tax होता है इसका जो previous year होता है उसको आप या करते हैं बच्चों paid इसका मतलब tax का current year का provision और last year को आप paid करते हैं अब हम सीखते हैं, बच्चों मैंने क्या लिखा है, net profit before tax and extraordinary item, इसके आप अच्छे से घोटे लगाएंगे, घोटे मतलब यहाँ पे इतने ही item आते हैं, देखते हैं कैसे निकालते हैं, net profit before tax and extraordinary item, ये मैंने निका ली calculation, ये है मेरा working note, पहला तरीका, जो भी आपको difference हो, opening और closing reserve का, या फिर आपको balance दे रखा हो profit loss का, उसको उठा के यहाँ लिखते हैं, question में आपको दे रखा है statement of profit loss, और net profit दे रखा है, सीधा पंच कर दीजिए, question में दे रखी है आपको balance sheet, profit loss का balance दे रखा है एक लाग, closing का balance दे रखा है 1,50,000 तो plus 50,000 कर दीजिए, यह तो curling गया, अगला, यह item आपको add करना है, कौन कौन से, अगर कोई आपने reserve में पैसा transfer कर दिया, add कर दीजिए, अगला, proposed dividend, previous year का, धान रखना, सेके इसी पर आत करो बेटा, जो proposed dividend होता है बच्चों, क्या होता है बच्चों, proposed dividend, यह current year का करो, ignore, और previous year का क्या करो, बेटा, तो net profit लिकालते हुए, आपने transfer to reserve माइनस करा होगा, उठा के प्लस कर दीजिए, आपने proposed dividend माइनस करा होगा, उठा के प्लस कर दीजिए, आपने interim dividend, कौन सा बच्चों, interim dividend, यह भी आपने माइनस करा होगा, उठा के प्लस कर दीजिए, प्रोविजन फोर टेक्स, अभी मैंने बताया, current year का profit, current year का profit, उसमें से आपने टेक्स माइनस करा, लेकिन ओ एक्षिर तो बेग हुआ नहीं, उठा के उसे प्लस कर दीजिए, और कोई भी extraordinary item, जो debit में आ रहा है, statement of profit loss के, उसको यहाँ पे लेके आ देगे, क्यों? हम यहाँ पे बच्चों बना रहे हैं, net profit before tax and extraordinary items, ठीके जी, यह पांचों आइटम आपने प्लस करें, सर यह मुझे याद करने हैं, हाँ जी याद करने हैं, सर्दे भी करें, आपको भी करने हैं, transfer to reserve, फिर सुनो, proposed dividend, interim dividend, proposed dividend पहले वाला, provision for tax, current year, और extraordinary item, जो debit में हैं, less क्या करने हैं, कोई income में profit loss के item credit है, उठा के minus कर दीजे, क्यों? गलती से उसने आपकी income को बढ़ा रखा है, कम कर दे, और refund अगर आप tax ले रहे हो, तो वो भी क्या कर दे, minus, इससे निकलेगा बच्चों आपका net profit before tax and extraordinary item, कितने item हैं, साथ, tax, दो dividend, अगर आप यहां पे देखेंगे, transfer to reserve, debit, credit, और last में refund, आयोब कर लोगे, चार, यह तो हम कर लेंगे, सर, अगली बात बताओ, सर में तो, हाँ बेटा, net profit निकल गया, अब आपको क्या करना है, बच्चों, non-cash expense या non-cash income, non-cash expense कौन-कौन से होते हैं, मेटा, फटावट बटाएंगे, आपने profit loss में खर्चा पड़ा था, depreciation, क्या उसमें cash चला जाता है, नहीं, जब cash गया ही नहीं, profit ले रहे हो, आप, और लेडी minus कर रहे हो, उठा के plus कर दो, amortization, amortization क्या होता है, बेटा, आपका, amortization, इसमें क्या आपके पास से पैसा गया, नहीं गया, उठा के plus कर दीजिया, और profit या loss on the sale of investment, fringe assets, इसमें भी पैसा नहीं जा रहा आपका, तो मैंने दर्चों क्या करना देखो, and करना है आपको non-cash and non-operating expense, पहला depreciation, दूसरा amortization, ये और तीसरा loss, ठीक है, अब interest paid, interest paid क्या होता है बेटा, ये है आपकी financing का खर्चा, यानि जितना भी आप interest pay करते हो, ये finance का item होता है, यहाँ पे उठा के क्या कर दो बच्चों, add कर दो, और अब आप करेंगे income, देखे बेटा income, interest, dividend और rental income, क्योंकि ये है आपकी investing, ये क्या लिखता हो बेटा, ये है मेरा financing का item और ये है मेरा investing का item, अगला यहाँ पे profit है और यहाँ पे loss है, अगर प्रोविजन इंक्रीज हो रहे हैं, तो प्लस कर दो, और डिक्रीज हो रहे हैं तो माइनस कर दो, इससे निकलेगा आपका operating profit, before working capital changes, हाई सर ये तो भहुत सारे आइटम हो गए, सर क्या मुझे याद करने पड़ेंगे, बेटा याद नहीं स्टिक्वेंस में याद करने पड़ेंगे, सबसे पहले net profit में साथ आइटम आते हैं, इसका अच्छे से घोटा लगा, फिर आप याद रखो कि non cash expense या income, या फिर non operating ऐसी income जिसमें cash नहीं खर्चोरा, वो उठा के plus करो, और income non operating माइनस करता हूँ, हो गया माइनस, अब अगले दो point मैंने अलगल लिखे हैं, कोशन करते हूँ, सेम लिखेंगे, क्या बच्छो, current assets या current liabilities, अगर current assets पिछले balance sheet के मुकाबले, ज्यादा होता हूँ दिखाई दे रहे हैं, increase, तो इसका मतलब आपने क्या करा था बेटा, आपने और purchase कर ली है, यानि ये क्या होगा बच्छो आपका outflow, तो ये मैंने आपक कोई चार्च पिवरवाया था बच्छों, last class में, आप पार्फ़र में जाके चार्च देखेंगे, assets और liabilities का, तो आपको समझा देगा, तो current assets और liabilities का increase, decrease ये करा आपने, इससे आपने निकालके बोला, cash generated from operations, इस में से minus करने आप income tax paid, और ये कौन से year का होता है मेशा, previous year का और add or less करने extraordinary item, इससे आपको मिलेगा cash flow from operating activity, मैंने लिखा हुआ है, insurance claim received as an extraordinary item, first deduct from profit, then added in the extraordinary item, आपको insurance claim मिला, तो आपके profit में शामिल हो गया, लेकिन extraordinary है, पहले minus करें, और यहाँ पे जाके plus करने, तो ये पूरा जो हमने भी चार्ट बनाया ये है आपका operating activities का, जिन लोगों ने ये पहली बार पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल मत घबराना बिटा, हम 6-7 question करेंगे, question करते करते आपको समझ आएगा, कैसे question चलेगा, कैसे question plus minus होगा, सिर्फ आप ये समझ लीजिए, जो मैं आपको बतारा हूँ, second बच्चो इसी में होता है, investing activities, देखो investing का बहुत साम तरीका, investing में आते हैं आपके assets, कौन से assets, non current, tangible on tangible आते हैं, और क्या आते हैं, आपके investment आते हैं, तो अगर वो आप खरीद रहे हो, तो खरीदने के लिए क्या करोगे, पेटा, पेमेंट करोगे, और अगर उन्हें आप बेच रहे ह अगला, sale, sale of investment, या फिर fixed assets, पेसा प्लस हो गया, दिखाई देना, अगला, loan and advance repayment, और अगर देखोगे बेटा, loan given, तो अगर आप क्या करते हो बच्चों, अगर आप purchase करते हो, fixed assets, purchase करते हो, investment, और किसी को आप loan दे देते हो, मैंने अपने एक किसी भाई को loan दे दिया, तो प current assets में यह एक मात्रे सा आइटम है, जो यहां पर दिखाई देता है, ठीक है, इसी तरीके से जब flow करो गया, तो loans and advance यह आपको receive हो गया, अगर repayment आपको receive हो रही है, अगले तीनों आइटम बेटा, यह है, आपने operating करते होए जाके plus किया, दिखाऊं बच्चों, यह दिखो आपने क्या plus कराता वो देखते हैं, interest, interest income, dividend income, और rental income, क्या कराता जाके, माइनस क्या मोने बताया था, investing activity, तो देखेंगे बच्चों, क्या आ रहा है, सर्वा, यह तो आ रहा है, rent received, dividend received, और interest received, क्या होगा मतलब, याद रखेंगे दिमाग में, से बना देते हैं, अच्छे ब प्लस करो, और operating में जाके माइनस करो, तो क्या किया बेटा investing activities में, अगर assets बेचते हुए, पैसे आए, प्लस, investment पेचे पैसे आए, प्लस, rent received, प्लस, किसी को loan दिया था, वापिस आया, प्लस, dividend आया, प्लस, rent और उसके लावा interest आया, प्लस कर दिया, क्या माइनस कर, आपने क चाहे वो tangible हो, चाहे वो intangible हो, इसको बोला आपने cash flow, और इसको बोला cash use, अगर हमारा हो जाए बच्चो, A is greater than B, तो इस case में होगा बेटा, अगर आपकी receive ज्यादा है, और आपने जो खर्चा करना वो कम है, तो इसे लिखेंगे cash flow from, जो भी आपकी activities है, investing activities, लेके, अगर ह हो जाए, A कम रहे जाए, और B ज्यादा हो जाए, इसको लिखेंगे बच्चों used, जैसे मैं यहां लिखने की कोचिक भी तो figure आपकी यहां पर minus में आएगी, ओके, next activities पर आते हैं बच्चों, next is financing activities, financing activities में अगर आप याद करें, जब मैंने आपको पीछे balance sheet पढ़ाई थी, share capital और borrowings ही आये थे, इसका मतलग जब आप share issue करते हो, जब आप डिवेंचर issue करते हो, प्रिफेंचर issue करते हो, तब पैसा आपके पास आएगा, या फिर आपने क्या किया था बेटा, किसी से loan ले लिया, इन cases में पैसा आएगा, इस case में पैसा आएगा, इस case में पैसा आएग कर लिया, पैसा देना पड़ेगा, आपने प्रिफेंचर को रिडिम कर लिया, पैसा देना पड़ेगा, आपने डिवेंचर को रिडिम कर लिया, पैसा देना पड़ेगा, आपने जो loan लिये थे, उसका repayment कर दिया, पैसा देना पड़ेगा, और last अगर आप देखें, interest expenses, दे यह आपको आयोग दिखाई दे रहा होगा अब इसके अलावा क्या आएगा बेटा और देखो इन दोनों को हम इग्नोर करते हैं चलिए चाहिए अब जो चीजे आपकी इंट्रस्ट क्या था बच्चो यहां इंट्रस्ट चाहिए लोन का हो इंट्रस्ट चाहिए वो डिुव रेंचर का हो और कोई नीए यहाँ पर दिखाए आपको इंट्रस्ट यहाँ पर दिखाई हे बच्चो डिविनेंट यह 煮िन सकांच क्या हो रहा है इसका मतलब profit करते हुए आपने minus किया था तो आप देखेंगे जब आपने operating activities करी होगी तो आपने जाके ये plus करा देखते हैं बच्चों क्या करा है उन्हें सर हम देख लेते हैं गी interest paid on borrowings आपने यहां जाके plus करा ऐसे ही जब आपने profit की calculation करी थी न बच्चों तो आपने interim dividend plus करा आपने proposed dividend इससे क्या करा आपने plus करा तो minus कहां से होगा बच्चों minus आपका होगा financing activities इन तीनो activities का total आप लिखेंगे यहां पे plus करेंगे बच्चों आप opening cash या cash equivalent इसे बोलते हैं जैसे ही आपने plus करा और यहां पे जो आपका answer आएगा वो आपके closing से match हो जाएगा अगर यह answer match नहीं है इसका मतलब question हो गया आपका गलत आपको फिर से calculation करने पड़ेगी छे नंबर का question इसमें आपको दिखाई देता है next classes में बच्चों हम क्या करेंगे कुछ 5-6 questions solve करेंगे कोशिच करेंगे कि इसमें फटाफट से solve करेंगे तो आज की class में बच्चों मैंने आपको सिखाया पहले balance sheet की कुछ item फिर मैंने बच्चों आपको सिखाये net profit before tax एक्टाणे item operating activities फिर मैंने बात करी investing और financing activities I hope यह वीडियो आपके समझ में आया होगा इसको आप शेयर कर सकते हैं और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू बच्चों